shreephal news परिवार की प्रस्तुति। श्रीफल न्यूज़।
संयम के बिना मोक्ष नहीं मिलता, आचार्य श्री। नागौर के नावा सिटी में चातुर्मासरत आचार्य सुकुमालनंदी जी महाराज ससंघ का पिच्छिका परिवर्तन रविवार को भव्य समारोह पूर्वक हुआ। बैंड बाजों की भक्तिमय स्वर लहरियों के साथ बग्घी रथ के साथ भव्य शोभा यात्रा कार्यक्रम स्थल तक पहुंची और फिर पुष्पक विमान से नवीन पिच्छिकाएं मंच तक पहुंची तो सारा पांडाल जयकारों से गूंज उठा। आचार्य पद्मनंदी जी महाराज के चित्र का अनावरण और दीप प्रज्वलन के बाद कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। आचार्य श्री सुकुमालनंदी जी ने प्रवचनों में पिच्छिका के कोमल, मृदु, सुंदर, हल्की, रज ग्रहण नहीं करना, पसीना ग्रहण नहीं करना आदि गुणों को बताते हुए कहा कि जीवन में संयम और त्याग को अपनाना चाहिए, बिना संयम के मोक्ष नहीं मिल सकता। आचार्य श्री ने सभी श्रावक श्राविकाओं को धर्म वृद्धिगत होने का मंगल आशीष दिया। पुण्यार्जकों ने आचार्य श्री के साथ संघ को पिच्छिका भेंट की, शास्त्र जीनवाणी भेंट की गई। शाम को मंगल आरती के बाद नवीन वार्षिक पंचांग और डायरी का विमोचन किया गया। देश भर से आए भक्तों ने श्रीफल भेंट कर आचार्य श्री को अपने अपने गांव व शहर में पधारने का निवेदन किया। रिपोर्ट अनिल भिंडर। प्रतियोगिता के परिणाम घोषित। बागपत बड़ौत की सुषमा जैन प्रथम। आचार्य श्री 108 सौभाग्य सागर जी और मुनि श्री 108 सुरत्न सागर जी के सान्निध्य में उन्हीं के प्रेरणा व आशीर्वाद से संचालित महामृत्युंजय जैन प्रतियोगिता सितंबर दिसंबर 2016 का परिणाम घोषित किया गया। पुरस्कार वितरण समारोह महामृत्युंजय तीर्थ चंबल तट आयोजित हुआ। इसमें बागपत बड़ौत की श्रीमती सुषमा जैन प्रथम रही। द्वितीय स्थान पर श्रीमती राजकुमारी जैन राजगढ़ कॉलोनी दिल्ली और तृतीय पुरस्कार विजेता श्रीमती रीमा जैन चिलकाना रही। 21 श्रावकों को सांत्वना पुरस्कार दिए गए। Bureau report, shreephal news. सहस्रनाम विधान का समापन। बड़ौत के नेहरू रोड स्थित पार्श्वनाथ दिगंबर जैन मंदिर में चल रहा तीन दिवसीय जैन सहस्त्रनाम विधान गत दिवस 1008 अर्घ्यों के समर्पण के साथ संपन्न हुआ। आचार्य श्री ज्ञान भूषण जी महाराज सत्संग के सान्निध्य में हुए इस आयोजन के समापन पर चक्रवर्ती की दिग्विजय शोभा यात्रा धूमधाम से निकाली गई। इसमें बड़ी संख्या में श्रावकों ने भाग लिया और पूर्ण उत्साह से आयोजन का समापन हुआ। इस अवसर पर गुरुवर ने प्रवचनों में सभी को धर्म वृद्धि का आशीर्वाद दिया। Bureau report, shreephal news.